Hello all students, welcome to online class. Uh, students, in this chapter English, uh, we were talking, we were discussing about the topic Coorg. So uh, what is basically Coorg? Coorg is a district. Coorg क्या था? It was a district that is located in Karnataka state. Okay, वहाँ का एक कर्नाटक स्टेट में लोकेटेड है and that is famous for coffee production. किसकी प्रोडक्शन के लिए? कॉफ़ी प्रोडक्शन के लिए वो ज़्यादा जाना जाता है। मैसूर से लेकर कोस्टल टाउन ऑफ मैंगलुरु तक ये इसका देखने मिलता है। What more यहाँ पर आ, ये इन लोगों ने दिखाया है, यहाँ पर बताया है कि वहाँ पर जंगल्स में या आप एनिमल्स आप जू विजिट करने जाते हो तो which type of animals you can see there. तो birds, bees and butterflies are there to give you company. Macaques, Malabar squirrels, langurs यानी कि एक टाइप ऑफ मंकीज है, and slender loris keep a watchful eye from the tree canopy. ठीक है, तो ये हमने देखा ब्रह्मगिरी हिल्स है जो कर्नाटक में, brings you into a panoramic view of the entire misty landscape of Coorg. तो इतना मस्त देखने के लिए ये इतना अच्छा लुभाने जैसा व्यू है ब्रह्मगिरी हिल्स से। वहाँ पर अलग अलग पॉइंट्स है देखने जैसे। और walk across the rope bridge, rope bridge जो है उस पर चलना रहता है, जो डोरी वाला जो धागा वाला जो ब्रिज रहता है ना, leads to the 64 acre island of Nisargadhama. ठीक है, निसर्गधामा पर बहुत ही एडवेंचरस ट्रैक है ये। Running into the Buddhist monks from India's largest Tibetan settlement at nearby Bylakuppe is a bonus. तो बुद्धिस्ट मॉन्क्स क्या होते हैं? मॉन्क्स यानी कि जो अ, अ, ध्यान में लगे हुए लोग रहते हैं, ऑलवेज वो पूजा पाठों में लगने वाले और दूसरों को प्रीचिंग करने वाले जो लोग रहते हैं, तो बुद्धिस्ट मॉन्क्स, रिलीजियस प्रीचर्स। तो from India's largest Tibetan settlement, तो ज़्यादातर बुद्धिस्ट मॉन्क्स जो थे वो वहीं पर जाकर सेटल हुआ करते थे। तो the monks in red, ochre and yellow robes are amongst the many scriptures that wait to be discovered by visitors searching for the heart and soul of India right here in Coorg. तो ये बुद्धिस्ट मॉन्क्स भी आपको ज़्यादातर यहीं पर देखने मिलेगा। जैसे हम हिंदू यहाँ पर पंडित बोलते हैं या फिर गुरु बोलते हैं, वैसे बुद्धिस्ट मॉन्क्स यानी कि Buddhist guru, right. Now how to reach, way is given here, how to reach the destination. Uh, Madikeri, the district of headquarters, is the only gateway to Coorg. अब आपको अगर कुर्ग में एंटर होना है तो एक ही रास्ता है, that is the Madikeri. The misty hills, misty hills यानी कि ऊंचे नीचे जो हिल्स है, पहाड़ है, लश फॉरेस्ट, घना बना भरा जंगल, and coffee plantations will cast a spell on you. तो will cast a spell यानी कि आप पर एक गहरा प्रभाव असर करेगा, आपको देखे बिना जाने नहीं देगा। Find a resort, coffee estate और stay in a home for a truly Coorgi experience. तो एक रिजॉर्ट देख लो आप वहाँ पर एक्सपीरियंस करने के लिए।
By air, the nearest airports are Mangalore. अगर आप एयर से जाते हो, अगर आप लैंड वे से जाते हो तो ये दैट इज़ अ गुड। अगर आप एयर से जाते हो the nearest airports are Mangalore, that is 135 kilometre and Bangalore that is 260 kilometre. तो बैंगलोर से काफ़ी दूर होता है, मैंगलोर से थोड़ा पास में है। There are flights to Mangalore from Mumbai and to Bangalore from Ahmedabad. तो मैंगलोर के लिए फ़्लाइट्स है बॉम्बे से, और, अ, बैंगलोर जाना हो तो अहमदाबाद से, चेन्नई से, दिल्ली, गोवा, हैदराबाद, सारे जगह से फ़्लाइट है। अगर आप रेल रूट के थ्रू जाना चाहते हो तो nearest rail heads are at Mysore, Mangalore and Hassan. तो रेल रूट के द्वारा भी आपको मैंगलोर में उतरना पड़ेगा एंड आप फ्लाइट से जाते हो तो भी you have to, uh, depart at Mangalore. Now by road there are two routes to Coorg from Bangalore. अगर आप रोड्स के द्वारा, रोड के द्वारा जाते हो तो यहाँ पर दो रास्ते हैं कुर्ग जाने के लिए बैंगलोर से। Both are almost the same distance, 250 260 kilometre, यानी कि ज़्यादा कुछ, अ, डिफरेंस नहीं है, only 10 kilometre. The route via Mysore is the most frequented one, लेकिन जो मैसूर से जाने वाला रास्ता तमिलनाडु से, चेन्नई से, वो बहुत ही अच्छा रास्ता है। The other route is via Nil, uh, Nelamangala, Nelamangala, Kunigal and Channarayapatna, ठीक है, चेन्नरायना पटना। तो ये तीन रास्ते हैं अगर आप rail route, uh, sorry, uh, road route के थ्रू जाते हो। Here are some questions of the test. Where is Coorg? तो कुर्ग कहाँ पर है? तो Coorg is located in the district in the, uh, state Karnataka, और वहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट के नी-, uh, अंदर कुर्ग विलेज है, ठीक है, स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है वो कर्नाटका का। Uh, what is the story about the Kodava people descent? तो कोडवा पीपल्स कौन थे? तो, अ, वो फोटो में जो दिया हुआ है उन्होंने ब्लैक कोट पहना है, ठीक है, यहाँ पर ये जो ब्लैक कोट पहना हुआ है, इन्होंने, अ, बेल्ट पहना हुआ है, वेस्ट बेल्ट पहना हुआ, सर पर एक पगड़ी जैसी बांधी है, ठीक है ना। तो ये पीपल जो है वो fiercely, the fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek और अरेबिक डिसेंट के ये लोग हैं। तो ये लोग इस तरह से पहनते हैं। The theory of Arabic origins draw support from the long black coat with an embroidered waist belt worn by Kodavas, ठीक है, तो कोडवास को कोपिया भी कहते हैं। Now the next third question is what, what are the some of the things you need, you know about the people of Coorg के बारे में। मेन क्रॉप क्या है? तो वहाँ का मेन क्रॉप तो कॉफ़ी ही है। अ, का, अ, हमारे इंडिया में largest production of coffee Karnataka में ही होता है, कर्नाटक के कुर्ग रीजन में होता है। The spot sits offers to tourist, तो टूरिस्ट के लिए स्विमिंग है। हम लोगों ने पढ़ा था कि भाई, अ, स्विमिंग वहाँ पर बहुत अच्छा होता है, माउंटेनियरिंग, ट्रैकिंग, एनिमल्स वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे हैं, रोड सा-, अ, रोड साइड्स हैं, है ना, तो सब कुछ बहुत अच्छा देखने मिलता है, ठीक है। Now our, uh, the Yes, now third number, here are six sentences with some words and italics. तो ये कुछ एक्सरसाइज दिया हुआ है थिंकिंग अबाउट लैंग्वेज, तो ये भी कुछ एक्सरसाइज दिया हुआ है that you have to do. Like यहाँ पर देखो, work with a partner and discuss which of the nouns can collocate. Collocate यानी कि इसके साथ में जुड़ सकता है, मैच हो सकता है। जैसे कल्चर हो तो यूनिक कल्चर यानी कि सबसे अलग, एक अलग अपना आप में कल्चर होना, ठीक है। एंशिएंट कल्चर यानी कि पुराना कल्चर, पुराने, पुराने रीति रिवाज। मॉन्क्स, तो मॉन्क्स किस तरह के होते हैं, तो बुद्धिस्ट मॉन्क्स होते हैं, राइट। तो ये किस तरह के बुद्धिस्ट मॉन्क्स हुए, तो लेट्स सी, ये हम लोग देखते हैं। सरप्राइज दिया हुआ है, तो हम जस्ट एक एग्जांपल करते हैं, बाकी सारे आप अपने आप से थॉट्स लेकर आओ। तो यूनिक सरप्राइज भी तो हो सकता है, यस। अब मॉन्क्स है तो सीरियस मॉन्क्स हो सकता है, सीरियस मॉन्क्स हो सकता है और यूनिक मॉन्क्स भी हो सकता है, बिकॉज बुद्धिस्ट वाले जो थे वो एक यूनिक थे, अलग ही थे। यूनिक सरप्राइज था, यूनिक एक्सपीरियंस भी हो सकता है, यस, यानी कि सबसे अलग ही एक्सपीरियंस हुआ मुझे पहली बार। वेदर जो है तो टेराइबल होता है, यानी कि भयानक होता है, बादल, घने बादल छा जाते, बारिश होने लगती, तूफान आने लगता है। अनफॉरगेटेबल वेदर होता है, कभी नहीं भूल जाने, भूल सकते उस तरह का वेदर। अचानक से चेंज आ गया हो, समझो अब वहाँ पर गए हो, जैसे कि वो, अ, बाढ़ आया था ना, अ, जून के मंथ में, जुलाई पर केदारनाथ में अचानक से सीज़न ही चेंज हो गया था, तो टेराइबल और अनफॉरगेटेबल वेदर आप उसे कह सकते हो उसके एक्सपीरियंस के थ्रू। ट्रेडिशन तो यूनिक ट्रेडिशन होता है सबका, एंशिएंट ट्रेडिशन होता है, जैसे कि कल्चर था, ठीक है। तो इस तरह से आपको बनाना है। टेल्स ऑफ, टेल्स ऑफ क्या होता है, टेल्स ऑफ वेलोर होता है, टेल्स ऑफ ब्रेवरी होता है, अ, ब्रेवरी की कहानियाँ। कोस्टल टाउन होता है, कोस्टल विलेज होता है, कोस्टल फूड होता है, वहाँ का खाना, कोस्टल फूड यानी कि समुद्री खाना। A piece of, piece of wood होता है, अ पीस ऑफ केक होता है, एवरग्रीन फॉरेस्ट होता है, ठीक है ना। प्लांटेशंस तो कॉफ़ी प्लांटेशंस, टी प्लांटेशंस होते हैं, बनाना प्लांटेशंस, वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, वाइल्ड क्रिएचर्स होता है, है ना। अब डैश ब्रिज, तो कोई भी ब्रिज का नाम ले लो आप, ठीक है, स्टील ब्रिज है, कॉन्क्रीट ब्रिज है, कौन से कौन से नेम है वो भी। Now let's start our third topic of this chapter, that is tea from Assam. तो हमारा जो टी प्रोडक्शन है सबसे ज़्यादा इंडिया में, first rank production of tea is in Assam. Assam is producing more tea, it ranks first in India. Pranjol, a youngster from Assam, is Rajveer's classmate at school in Delhi. तो प्रांजल और रजवीर दोनों फ्रेंड्स हैं। Pranjol's father is the manager of a tea garden in Upper Assam and Pranjol has invited Rajveer to visit his home during the summer vacation. तो प्रांजल ने क्या कहा, प्राजोल के फादर मैनेजर है टी गार्डन के, ठीक है, इन अपर आसाम, तो आसाम में। And Prajol has invited Rajveer, तो प्राजोल, तो ये दोनों दिल्ली के क्लासमेट है, लेकिन प्राजोल ने क्या, प्राजोल जिसके पापा वहाँ पर मैनेजर है और वो आसाम से बिलोंग करते हैं, तो उसने अपने फ्रेंड राजवीर को बुलाया to visit his home during the summer vacation के मेरे यहाँ पर समर वेकेशन में आओ, थोड़ा घूमते हैं, टहलते हैं, देखते हैं वहाँ का हम लोग एनवायरनमेंट, एटमोसफियर एंजॉय करते हैं। तो चाय गरम गरम चाय, चाय गरम, यस आपको सुनाई देता है ये कहाँ मिलने, अ, सुनाई देने लगता है ये आवाज़, आप कहाँ सुनने में आता है? A vendor called out in a high pitched voice, ज़्यादातर ट्रेन में सुनाई देता है ना, चाय चाय ले लो, चाय गर्मा गर्म चाय, ऐसे आपको सुनाई देता है जब आप ट्रेन में ट्रैवल करते तो that's a very common and a famous word of चाय वाला। अ, तो ऐसा हाई पिच वॉइस में, हाई पिच यानी कि बहुत ही ज़ोर में आवाज़ आने व-, लगा। पिच क्या है? पिच एक रिदम है, यानी कि स्लो से गरम, अ, मतलब स्लो से हाई वॉइस जाती है। तो he came up to their window and asked, चाय साहब चाय, give us two cups, Pranjal said. तो वो उसने और उसके फ्रेंड के लिए पूछा कि भाई दो चाय दे दो, ठीक है। तो चाय साहब उसने पूछा कि आप साहब आप चाय लोगे? तो यस टू कप्स दे दो, प्रांजल ने कहा। They sipped the stream, the steaming hot liquid, the steam, the steaming hot liquid. Almost everyone in their compartment was drinking tea. तो सब क्या कर रहे थे? सब कॉफ़ी, अरे सब टी पी रहे थे। दे सिप्ड, सिप्ड यानी कि उसमें, अ, उसमें डूब जाना, सीप हो जाना, द स्टीमिंग हॉट लिक्विड, इतना गरम गरम बेहतरीन चाय में वो उस एहसास को एंजॉय करने के लिए दे सिप्ड। ऑलमोस्ट एवरीवन, और लगभग सभी उस कंपार्टमेंट में वॉज ड्रिंकिंग टी टू, और सब जन वहाँ पर चाय ही पी रहे थे। अरे वाह भाई वाह, हमें भी पिला दो चाय आसाम की। Do you know that over 80 crore cups of tea are drunk every day throughout the world? Oh my God, O M G, क्या कह रहा है ये 80 करोड़ कप्स? हाँ, हमारे इंडिया में इतने सारे लोग जो 80 करोड़ चाय पीते हैं। अच्छा, सुबह को मॉर्निंग में भी पीते हैं और इवनिंग में भी पीते हैं, तो 80 प्लस 80 160 है ना, तो उतना टाइम कप्स चाय हुआ ना। यस, अरे भाई चाय पत्ती जल्दी ख़त्म हो जाएगी गार्डनिंग की, नहीं हो गई जल्दी से। सो, नहीं भाई वैसा नहीं है, टी प्रोडक्शन बहुत काफ़ी ज़्यादा अच्छा है हमारा इंडिया का आसाम से। So do you know that every 80 crore cups of tea are drunk every day throughout the world? पूरी दुनिया में, हमारे सिर्फ इंडिया की बात नहीं हो रही है, ये पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है। एक्चुअली मैं आपको बता रही थी कि अगर इंडिया में 80 करोड़ पीते हो तो क्या हो जाएगा।
View exclaimed Pranjol, tea really is very popular. यहाँ की चाय तो सच में बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छी है, है ना। फिर the train pulled out the of the station, the train pulled out of the station यानी कि वहाँ पर स्टेशन पर ट्रेन रुक गई, पुल्ड आउट यानी कि स्टॉप हुई। Pranjol buried his nose in his detective book again. अब प्रांजोल को थोड़ा पढ़ने का कीड़ा था, शायद वो बहुत ही आ, पढ़ने वाला बच्चा था, तो buried his nose in his detective book again, तो फिर से वो उसके बुक में अपना इंटरेस्ट उसी में रखने लगा, वो पढ़ने लगा। Rajveer too was an ardent fan of detective stories. Ardent यानी कि एक बहुत ही ऐसे उस पर आ, फिदा हो जाने वाले या इंस्पायर होने वाले, आपके वो मोटिवेटर या इंस्पिरेशनल गुरु बन जाने वाले, तो उसे कहते हैं हम लोग आर्डेंट। तो ये जो प्रांजल था, प्रांजल बुक रीड करने लगा, राजवीर भी वो आर्डेंट फैन था, यानी कि एक बहुत ही आ, उसके गुरु वो मानता था, यानी डिटेक्टिव स्टोरीज पढ़ने में। But at the moment he was keener on looking at the beautiful scenery. लेकिन जब आप अगर ट्रेन से ट्रैवल करते हो तो इतना अच्छा खूबसूरत नेचुरल सीनरी आता है, तो आपको बुक भी एक साइड रख देनी चाहिए, है ना। आपको उस नेचर की ब्यूटी को, नेचर की उस गोद को, ग्रीनरी को, वहाँ के फ्रेशनेस को, एयर को वहाँ पर आपको महसूस करना चाहिए। ये सारे दुनिया से जो ये जो सारी आपको देखने मिलता है ना नेचर, प्राकृतिक नज़ारा, वो बहुत ही कम लोगों को देखने मिलता है। एंड ये जो पल होता है ना, बहुत अच्छे से हमें एंजॉय करना रहता है, फील करना है, हमें उसे नोटिस करना है, नेचर को हमें नोटिस करना है, हमें नेचर को स्टडी करना है कि भाई एक्चुअली नेचर क्या है, कहाँ है, ठीक है, किस किस रूप में हमें देखने मिलता है। तो द ब्यूटीफुल सीनरी, उसे तो इंटरेस्ट था। It was green green everywhere, तो जहाँ जहाँ नज़र गई तो चादर वहाँ वहाँ तक ग्रीन ग्रीन फैला हुआ था। Rajveer had never seen so much greenery before. Rajveer ने ऐसा पहले कभी नहीं देखा greenery. Then the soft green paddy fields gave way to tea bushes. फिर वो सॉफ्ट ग्रीन पैडी फील्ड्स क्या होते हैं, जो ज़्यादातर घास फूस पैडी यानी कि चावल वाले जो फील्ड्स थे, उसके बाद से फिर टी बुशेस स्टार्ट हो गए। टी बुशेस यानी कि टी के मोस्टली जो लीव्स होते हैं वो ऐसे लंबे लंबे होते हैं, green. It was magnificent view against the backdrop of densely wooded hills, a sea of tea bushes stretched as far as the eye could see. Backdrop of densely wooded hills, एक हिल था, ठीक है, और वो हिल जो था बहुत ही बड़ा घना था और उसी के पीछे टी की बुशेस थी जो काफ़ी दूर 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 तक as far as eye could reach, तो दूर दूर तक दिखने लगी है ये कौन सी चाय की हमारी plantation.
Dwarfing the tiny tea plants were tall, sturdy shade trees and amidst the orderly rows of bushes busily moved doll-like fingers. Doll-like figures. In the distance was an ugly building with smoke billowing out of tall chimneys. तो यहाँ पर वो बता रहा है, डिस्क्रिप्शन दे रहा है कि भाई वो जो, अ, खेत था चाय का, प्र-, अ, तो वो किस तरह की थी, dwarfing the tiny tea plants, छोटे छोटे प्लांट्स थे, ठीक है, वो टॉल एंड स्टर्डी भी थे, थोड़े टॉल एंड स्टर्डी मीन्स ये थोड़े से झुके हुए थे, थोड़े से ऐसे, अ, धूल वाले देखने मिल रहे थे, ओवरलिकिंग डोमिनेटिंग वाले, है ना, थोड़े मिक्स वाली हेरिटेज वाली, ऐसी हेरिटेज जैसे किसी की उसमें मिलावट हो तो डोमिनेट वाली, उस तरह से वो देखने लग, अ, दि-, दिख रहा था। तो dwarfing the tiny tea plant, shade trees and amidst orderly rows of bushes, और ऑर्डर वाइज थे, यानी कि कहीं पर छोटे थे, कहीं पर वो लंबे थे, ठीक है, मूड डॉल लाइक फिगर्स, तो डॉल लाइक फिगर्स जैसे दिख रहा था। अ, थोड़ा डिस्टेंस के बाद में एक अगली बिल्डिंग दिखने लगा था जहाँ से बहुत ही बेकार धुआँ निकल रहा था वहाँ से, ठीक है। Hey a tea garden, Rajveer cried excitedly. Cried यानी कि वो वहाँ पर रोया नहीं, वो खुशी के मारे उसने चिल्लाया, hey look that there, it's a tea garden we have here. Now Pranjol, who had been born and brought up on a plantation, didn't share. अब प्रांजल जो था, प्रांजल क्या था, प्रांजल तो वहीं पे रहा, आसाम में ही रहा, वो वहाँ से ही, अ, बड़ा हुआ है, यानी कि उसने तो ये सब कुछ फील किया है ना, उसने महसूस किया है। तो राजवीर ने नहीं देखा था, Rajveer had never seen so much greenery before. बा-, बाकी उसके लिए तो सब नया हुआ है ना, पहली पहली बार देखना माउंटेनियस साइड में प्लांटेशन और इस तरह से भरा भरा इतनी खुशबू महक आ रही है चाय पत्ती की। नहीं राजवीर देखो देखो वहाँ पर, अरे राजवीर ने कहा प्रांजल से, तो प्रांजल को तो उतना इंटरेस्ट नहीं था because वो तो वहीं पर बड़ा हुआ है, ग्रोन अप हुआ है ना। ओ this is a tea country now he said. फिर राज, अ, प्रांजल ने कहा ये तो भाई टी कंट्री है, टी कंट्री यानी कि Assam is a tea producing country. Rajveer उसका अपना एक्साइटमेंट शेयर कर रहा था क्योंकि उसे बहुत खुश हो रही, वो बहुत खुश हो रहा था। Assam has the largest concentration of plantations in the world, you will see enough gardens to last you a lifetime. तो बहुत काफ़ी सारे गार्डन्स हैं। I have been reading as much as I could about tea, Rajveer said. तो राजवीर ने कहा कि भाई मैं टी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहता हूँ। No one really knows who discover tea but there are many legends. What legends? तो राजवीर कह रहा है कि मैं नहीं जानता हूँ कि टी को किसने डिस्कवर किया है, किसने इसका खोज निकाला है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा है और एक लेजेंड्स है। Well there's, there's the one about the Chinese emperor who always boiled water before drinking it. एक चाइनीज़ एम्परर है, राजा है, जो हमेशा पानी पीने से पहले उसे उबालता है। One day a few leaves of twigs burning under the pot fell into the water giving it a delicious flavour.
तो जब वो गर्म पानी पीता है ना तो वहाँ से एक पत्ता, वहाँ से burning under the pot fell into the water. तो वो जो ट्विग्स यानी कि वो जो लकड़ियाँ है ना, चाय पत्ती की लकड़ियाँ जब जल रही थी तो उसमें से एक पत्ता उड़कर उस पानी में गिर गया। तो पानी में जब गिरा तो उसका तो फ्लेवर चेंज हो गया, वाह वाह, उसका टेस्ट चेंज हो गया, उसका कलर चेंज हो गया, स्मेल आने लगी उसकी। It is said they were tea leaves. और तब से कहते हैं कि ये चाय पत्तियाँ है। Tell me another scoffed Pranjal. तो प्रांजल ने पूछा कुछ और स्टोरी याद आ रही हो तो मुझे कुछ और स्टोरी भी सुना दो भाई। हाँ, काफ़ी सारी जानकारी है, तुम बुक्स पढ़ते हो तो। We have an Indian legend too. अरे हमारे पास में इंडियन के, हमारे हाँ, हिंदुस्तान के भी बहुत सारे बड़े बड़े ज्ञानी है, लेजेंडरी लोग हैं। Bodhidharma an ancient Buddhist ascetic. Buddha धर्म के हमारे जो गुरु है बुद्धिस्ट एसेटिक। एसेटिक कौन है? हर्मिट, यानी कि वो हमारे बाहर से आए हुए गुरुदेव। Cut off his eyelids because he felt sleepy during meditations. तो वो जो गुरु थे ना बुद्धिस्ट एसेटिक, उन्होंने क्या किया, अपने आईलिड्स, अपने जो पलके थे ना उसे कट कर लिया। क्यों? Because जब वो मेडिटेशन कर रहे थे तो उनकी आंखें बंद हो रही थी। तो भाई ये क्या हुआ, जब आंखें बंद हो रही है that means he is falling asleep. तो for that you don't have to cut your eyelids. अगर आपको नींद आएगी तो आप क्या अपने आंखों के पलकों को काट लोगे क्या? नहीं, आप अगर आंखों के, अगर आपकी आंखें आईज लिड्स आपकी ओपन होगी तो भी आपका माइंड जो है वो अस्लीप रहेगा। माइंड जो है वो अस्लीप रहता है, यानी कि वो वर्क करना स्टॉप कर देता है। When you are asleep your mind stops of what? Of living in present. Living in present जो आप थॉट्स थिंग्स करते हो वो, वो स्टॉप कर देता है। लेकिन जब आप सोते हो, when you are feeling asleep, आपको जो सपने आते हैं वो किसके सपने होते हैं? पूरे दिन में जो आप थॉट्स या थिंकिंग या जो आप बोलते हो उस पर वो जोर या प्रेशर लगने के कारण दिमाग में इस तरह के थॉट्स और ड्रीम्स आते हैं, ठीक है। तो माइंड जो होता है वो तो अस्लीप ही होता है, तो उसके लिए हमारे आईलिड्स नहीं कट करने चाहिए। But let's see what is here. तो cut off his eyelids because he felt sleepy during meditations. Ten tea plants grew out of the eyelids. हैं, ten tea plants grew out of the eyelids. अब उनके आईलिड्स जो थे, उनके जो पलके थे, उसमें से दस प्लांट्स निकल कर आए, पेड़ निकल कर, पौधे निकल कर आए। The leaves of this plants when put in hot water and drunk banished sleep. ओह, अब देखो जब ये पत्तियां जो थी हॉट वाटर में मिलाया और उसे जब पिया तो बैनिश्ड स्लीप, यानी कि उसने उसका जो नींद था वो उड़ा दिया, उसका जो स्लीप था उसे भगा दिया। ड्राइवन अवे, एग्जाइल्ड, पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया, राइट।
Tea was first drunk in China, Rajveer added. तो राजवीर ने कहा कि भाई अब उसने और तीसरी बात बताई। पहले तो उसने एक लेजेंडरी बताया कि भाई वो जब वो ऑलवेज गर्म पानी पीता था, लेकिन जब वो ज, जला रहा था, यानी कि वो जब बोन फायर कर रहा था, तब उसमें से एक पत्तियाँ उड़कर पा, पानी में गिर गया और वो फ्लेवर चेंज कर दिया। फिर बुद्धिस्ट एसेटिक ने उसको बहुत नींद आ रही थी तो उसने ये आईलिड्स काट दिए अपने, और उसके बाद में जब वो उसने पानी पिया और वो पत्तियाँ ऐड की तो उसमें उसका नींद ही पूरा उड़कर चला गया। अब तीसरी बात बता रहा है कि टी पहले चाइना वालों ने पिया था। As far back as 2700 BC before Christ. In fact, words such as tea, chai and chini are from Chinese. Tea came to Europe only in the 16th century and was drunk more as medicine than as beverage. तो बेवरेज क्या होते हैं? सॉफ्ट ड्रिंक्स होते हैं, जैसे कोका कोला, चाय, कॉफ़ी, ये सब कुछ को हम लोग कहते हैं, जो पीने के पदार्थ होते हैं उसे हम लोग बेवरेज कहते हैं, ठीक है। The train clattered into Mariani junction. Mariani junction में ट्रेन अब वहाँ पर स्टॉप हुआ। The boys collected their luggage and pushed their way to the eroded, तो जो क्राउडेड प्लेटफॉर्म, क्राउडेड यानी कि अब प्लेटफॉर्म पे रुकी है ट्रेन तो हाँ जाहिर सी बात है कि आना जाना लोगों का हर्षण बश बहुत ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो मारियानी जंक्शन पर जैसे ही खड़े तो सारे बॉयज़ उतर कर अपना अपना लगेज उठाने लगे। Pranjal's parent were waiting for them. Pranjal के पेरेंट्स, because ये दोनों तो दिल्ली में पढ़ते थे, राजवीर और प्रांजल, तो प्रांजल के पापा वहाँ पर आए थे पिकअप करने के लिए parents. Soon they were driving towards Dekiabari, the tea garden managed by Pranjal's father. तो प्रांजल के पापा की जो एक खेत थी ढेकियाबरी, वहाँ पर वो पहुँचे। An hour later the car veered sharply off the main road. They crossed cattle bridge and entered Dekiabari tea estate. वो उन्होंने वो कैटल ब्रिज जो था जहाँ पर बकरियाँ और जो आ, गाय भैंस को चरवाने के लिए लेकर जाते, वो ब्रिज को क्रॉस किया and entered into Dekiabari tea estate. On both sides of the gravel road were acre upon acre of tea bushes. तो ग्रेवल रोड क्या होता है? जो पक्का रोड होता है, और उसके आसपास में पूरा खेत ही खेत था, बुशेस था। All neatly pruned to the same height, और सब सेम हाइट के थे, ऐसा भी नहीं कोई ऊपर है कोई छोटा है ऐसा। Groups of tea pluckers with bamboo baskets on their backs. तो आपने मोस्टली देखा होगा कि जो प्लकिंग करने वाले होते हैं ना, अपने पीछे बास्केट लगाकर वहाँ पर प्लक करने जाते हैं, हेड पर वो हेड वियर पहनकर, ठीक है। Wearing plastic aprons were plucking the newly sprouted leaves. Sprout यानी कि जो फूटे हुए नए नए जो पत्ते हैं खिले हुए, उसे वो तोड़ रहे थे। Pranjal's father slowed down to allow a tractor pulling a trailer load of tea leaves to pass. तो प्रांजल के पापा वहाँ पर स्टॉप हो गए जाते जाते, और फिर एक ट्रेलर लोड जो टी पत्ती से भरा हुआ था उसे वो जाने दे रहे थे। This is the second flush और sprouting period, isn't it Mister Barua?
Rajveer asked. तो ये तो बहुत ही अच्छा स्प्राउटिंग पीरियड है, यानी कि खिलने वाला मौसम है, नहीं कितना अच्छा है ये। It last from May to July and yields the best tea. सबसे बढ़िया टी ग्रोने हो, ग्रो होने वाला, प्रोडक्शन होने वाला मई से जुलाई मंथ है। You seem to have done your homework before coming. हाँ, Pranjal's father said in surprise. ऐसे लगता है कि भाई तुम विजिट करने से पहले काफ़ी सारी इसके बारे में स्टडी कर कर आए हो, रिसर्च कर कर आए हो, ताकि मतलब इसीलिए तुम्हें इतना सारा इसके बारे में ज्ञान है, ठीक है। तो yes Barua, yes mister Barua, Rajveer admitted. Rajveer ने हाँ कहा, वो एग्री हुआ। But I hope to learn much more while I am here. But मुझे आशा है कि जब तक मैं यहाँ पर हूँ तब तक मैं और ज़्यादा जितना जानकारी, जितना और ज़्यादा नॉलेज इकट्ठा कर सकूँ तो मैं उतना ट्राई करूँ, ठीक है। आप भी मुझे उतना ही ज्ञान देते जाओ बा-, उसके टी प्लांटेशंस के बारे में। Share me, uh, share with me your knowledge about tea plant, uh, tea plantations, what are used, fertilizers और पेस्टिसाइड्स विच आर एडेड, उसका हार्वेस्टिंग, उसका, uh, sowing, all and everything procedures, ठीक है। तो he wanted to gain more knowledge for this tea plantations. Look at this words, upkeep, upkeep, downpour, undergo, drop out, walk out. These are all exercises that you have to do over, by, through. These are the some, uh, prepositions that you have to fill up in these blanks. Match the following. Uh, here are the, uh, I, N, G and E D adjectives you have to form. Form the adjectives. These are all the exercises that you have to write in your notebook and complete it.